नमस्ते, तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं इस fullmoon की एनर्जी में thirdparty और आपके पर्सन के बीच में क्या चल रहा है और क्या कुछ इस रिश्ते में आगे हो सकता है। ठीक है, सबसे पहला card seven of swords. Third party और आपके पर्सन में क्या चल रहा है आप खुद देख लो। सिर्फ झूठ, धोखेबाजी, बातें छुपाना, एक दूसरे से झूठ बोलना, एक दूसरे के पीठ पीछे गॉसिप करना, ठीक है, एक दूसरे को ब्लेम करना और हमेशा सच्चाई को छुपा के रखना, झूठे चेहरे के साथ एक दूसरे के सामने जाना, ये सब कुछ चल रहा है गाइस। ये जो thirdparty है ये इसी लायक है, आपके पर्सन को ऐसा लगता है। उसको ऐसा लगता है कि हमेशा झूठ बोलती है, हमेशा बातें छुपाती है, तो सेम सेम आपके पर्सन भी बस वैसा ही व्यवहार करने लगे हैं thirdparty के साथ। वो भी अब इस thirdparty को कुछ भी बताते नहीं हैं और सब कुछ उसके छुपा कर रखना चाहते हैं। आपके पर्सन ऐसे कुछ प्लानिंग कर रहे हैं कि जो इस thirdparty को कोई जोर का झटका भी दे सकता है। ये जो fullmoon की एनर्जी है, आपके पर्सन बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। जो thirdparty ने इस इंसान को झूठ, देखो जो टैरो का पहला कार्ड होता है बहुत ज़्यादा मायने रखता है, आपको पता है। तो ये जो पहला कार्ड है, पहला कार्ड बता रहा है कि ये इंसान सब कुछ समझ रहा है कि thirdparty ने उसके साथ कितने चाले चली, thirdparty ने उसके साथ कितना झूठ बोला, और सेम सेम अब ये इंसान उस thirdparty के साथ करना चाहता है। अब इस thirdparty को कोई जोर का झटका लगने वाला है, ऐसा कुछ प्लानिंग, ऐसी कोई साजिश आपके पर्सन कर रहे हैं। ठीक है, और देखते हैं क्या है, देखते हैं। The empress की एनर्जी है गाइस। आपके पर्सन को क्या लगा था कि जैसे प्यार आपने उस इंसान के साथ किया है, सेम सेम ऐसी एनर्जी उसको thirdparty के साथ मिलेगी। वो thirdparty से बहुत प्यार हासिल करेगा, thirdparty के साथ शादी करेगा, thirdparty उसको बहुत नर्चर करेगी। माँ कैसे अपने बच्चों की केयर करती है बस वैसे केयर करेगी और उसको बहुत ज़्यादा प्यार देगी। लेकिन जब वो thirdparty के साथ रिलेशन में गया तब उसको thirdparty की सच्चाई, असलियत सामने आ गई। कुछ यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि ये जो thirdparty है, जिसको आप thirdparty समझ रहे हो, हो सकता है कि ये जो पर्सन है शादीशुदा है और उनका बेबी भी है, हो सकता है। हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि जिसके बारे में आप सोच रहे हो, हो सकता है कि वो शादीशुदा है और उनका एक बेबी भी है। तो गाइज आपके पर्सन को ऐसा लगा था कि वो उसको बहुत केयर करेगी, उसको बहुत पैम्पर करेगी, बहुत saccha pyaar करेगी, लेकिन thirdparty की जो सच्चाई है वो अब इस इंसान के सामने आ चुकी है और उसकी जो गलतफहमियां थी, देखो यहाँ पर क्या है, एस ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर क्या है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स और यहाँ पर है एम्परर। आपके पर्सन को समझ में आ चुका है कि ये thirdparty कभी भी इसके साथ सच नहीं बोलेगी। आपके पर्सन किस अंदाज में है आपको पता है, वो बस इसके साथ झगड़ा करने के मूड में है, वो सब कुछ क्लियर करना चाहते हैं। उस इंसान को तकलीफ हो रही है इस बात की कि ये thirdparty उसके साथ ऐसा कैसे कर सकती है। इस इंसान को इस बात की बहुत तकलीफ होती है और अब आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि मुझे अभी के अभी बस उसकी तरफ जाना है और कुछ जो कुछ भी thirdparty ने गलत किया है, आपके पर्सन उसको छुप छुप कर देखते हैं, हमेशा उसके ऊपर नज़र भी रखते हैं और वो उसके पास जाकर कुछ बातें क्लियर करना चाहते हैं। झगड़ा करने के मूड में आपके पर्सन है। आपके पर्सन इस रिश्ते को बस आर या पार लगाना चाहते हैं। उस इंसान को बस बर्दाश्त नहीं हो रहा है। वो क्या चाहते हैं कि जो thirdparty है वो सच सच बोले, लेकिन thirdparty है झूठी, thirdparty है अहंकारी। अब आपके पर्सन को ये रियलाइज होने लगा है कि ना ये thirdparty कभी सच बोलेगी, ना ही thirdparty उससे कभी प्यार करेगी और ना ही ये thirdparty कभी अपने घमंड से बाहर निकलेगी। thirdparty का एक अलग ही एटीट्यूड है, एक अलग ही शान में जीती है वो, और वो कभी सच्चाई के साथ इस इंसान के सामने जो कुछ बातें हैं वो क्लियर नहीं करेगी, ऐसे आपके पर्सन को फील हो रहा है। और आपके पर्सन बड़े गुस्से में है, बड़े नाराज़ है और कुछ बातों को क्लियर जल्द से जल्द करना चाहते हैं। ओके, राशि है Libra, Aquarius, Gemini, Aries, Leo, Sagittarius. और देखते हैं, देखो गाइस, एट ऑफ पेंटाकल्स। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके पर्सन ने thirdparty के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट डाले हैं, बहुत ज़्यादा। आपके पर्सन ने उसके ऊपर पैसा भी खर्च किया, अपना वक्त भी ज़ाया कर दिया, उसके लिए हर वो चीज़ की जो आपका पार्टनर कर सकता था, लेकिन thirdparty की तरफ से वैसा कुछ रिस्पॉन्स ना कभी मिला, ना thirdparty इस इंसान के लिए कभी कोई, अ, वक्त खर्च किया। आपके पर्सन को इस बात का बड़ा रिग्रेट हो रहा है कि उसने एक ऐसे इंसान के लिए सब कुछ अपना वक्त, अपने, अ, पैसा खर्च कर दिया जिसको कोई कदर ही नहीं, जिसको एक अलग ही घमंड है, जो अपने ही घमंड में जीता है। ठीक है, तो आपके पर्सन को इस बात का बड़ा अचरज हो रहा है, बड़ा ही दुख हो रहा है इस बात का कि उसने कैसे इंसान के ऊपर अपना वक्त ज़ाया कर दिया जिसको आपके पर्सन की ज़रा भी कदर नहीं है। और जब ये इंसान इस एहसास में आ जाता है तो उसको कौन आ-, याद आता है? उसको आप याद आते हो। क्यों? क्योंकि आपने उस इंसान को saccha pyaar दिया। उस इंसान को क्या रियलाइज होता है कि जिसने saccha pyaar किया उसको छोड़कर मैं एक झूठे इंसान के साथ relationship में चला गया जिसको मेरी कदर ही नहीं है, जिसके लिए मैंने कितना कुछ किया उसको कदर ही नहीं, वो अलग ही एटीट्यूड में जीती है या जीता है। ओके, और देखते हैं क्या कुछ एनर्जी आती है, देखते हैं।
गाइस, आपके पर्सन इस, ये जो भी कंडीशन है, जो भी उनके हालात हैं, वो जल्द से जल्द इससे बाहर निकलना चाहते हैं। वो इंसान बड़ा हैरान है, बड़ा परेशान है। वो रात भर सोता नहीं है, उसको नींद ही नहीं आती है। जितनी बार वो THIRDPARTY के बारे में सोचता है उतनी बार उसको नींद नहीं आती कि वो कहाँ जाकर फंस गया है। आपके पर्सन बहुत नाराज़ है, उदास है। उस इंसान को इस बात का बड़ा अचरज होता है कि उसने क्यों ऐसे इंसान के ऊपर अपना वक्त ज़ाया कर दिया। और फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी रिवर्स आ चुकी है। ये इंसान इस कंडीशन से बाहर निकलना चाहता है। ये भगवान को प्रे कर रहा है कि भगवान जल्द से जल्द उसको THIRDPARTY से बाहर निकाले। वापस Taurus Virgo, sorry Libra Aquarius Gemini. इस इंसान को ऐसा लगता है कि जो इस रिश्ते में उसने हमेशा कोशिश की बैलेंस लेकर आने की, इस रिश्ते में कभी बैलेंस हुआ ही नहीं। इस THIRDPARTY ने कभी इस रिश्ते में बैलेंस किया ही नहीं। आपके पर्सन अकेले अकेले इस रिश्ते को चलाने की कोशिश कर रहे थे और THIRDPARTY को जैसे कोई ज़रूरत ही नहीं है इस इंसान की। THIRDPARTY ऐसे व्यवहार करती है जिसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ये इंसान उसकी ज़िंदगी में रहे या ना रहे। मतलब THIRDPARTY को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो saccha pyaar करती कहाँ है? अगर वो saccha pyaar करती तो उसको फ़र्क पड़ता ना। तो THIRDPARTY को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि ये इंसान उसकी ज़िंदगी में रहे या ना रहे। और अब आपके पर्सन ने क्या डिसाइड कर लिया है कि वो अब इस THIRDPARTY को कोई ज़ोर का झटका देंगे, ऐसा कुछ करेंगे कि जिसके बाद THIRDPARTY अवाक रह जाएगी। बहुत ज़्यादा, अ, उसको मतलब विश्वास नहीं होगा कि इंसान उसके साथ ऐसा भी कुछ कर सकता है। बहुत गुस्से में है आपके पर्सन, बहुत ज़्यादा। ठीक है, और देखते हैं क्या कुछ आता है। देखो ट्रांसफॉर्मेशन, आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि वो मतलब कितना अंधाधुंध था इस प्यार में, और आज आपके पर्सन के अंदर ये ट्रांसफॉर्मेशन आ चुका है कि उसको अच्छाई और बुराई की समझ तो आ चुकी है गाइस। अब तक ये इंसान समझ नहीं पा रहा था, आपने इसको बहुत saccha pyaar किया लेकिन इसने आपको नहीं समझा, और अब जाके इस इंसान के अंदर वो ट्रांसफॉर्मेशन आया है। अब इसको अच्छा क्या है बुरा क्या है ये समझ में आ रहा है। और पोस्टपोनमेंट, इस इंसान को समझ में सब कुछ आ रहा है। नंबर फोर है यहाँ पर, नंबर फोर, अ, राहु का है। इसके दिमाग में हजारों थॉट्स घूमते चले जा रहे हैं। इस इंसान को समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करे। पोस्टपोनमेंट जो यहाँ पर कार्ड आए हैं, आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि वो इस रिश्ते से बाहर निकलना चाहते हैं जल्द से जल्द, लेकिन वो खुद को स्टक, स्टक फील करते हैं, खुद को इस कदर उसमें अटका हुआ फील करते हैं कि वो कुछ नहीं कर पा रहा है, ऐसा उनको लगता है।
ठीक है, और यहाँ पर राइपनेस है गाइस। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि वो डिवाइन टाइम कब आएगा कि जब वो इस रिश्ते से बाहर निकलेगा और उसको saccha pyaar, जो आपने इस इंसान को जो saccha pyaar दिया है वो उसको वापस मिलेगा। आपके जो पार्टनर हैं वो भगवान को दुआ कर रहे हैं कि वो कुछ ऐसा चमत्कार करे कि वो पर्सन इस रिश्ते से बाहर निकले। ठीक है, आपके पर्सन बोर हो चुके हैं। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि अब कुछ नयापन चाहिए ज़िंदगी में। ये THIRDPARTY, उसका झूठ, उसका फरेब, उसका धोखा, ये इंसान तंग आ चुका है। वही वही रोज़ रोज़ ये इंसान उसी में अटक चुका है और ये इंसान चाहता है उसमें से बाहर निकलना। ये इंसान चाहता है बाहर की खूबसूरत दुनिया देखना। ये इंसान चाहता है खुली हवा में सांस लेना, जो इस इंसान को फ्रीडम नहीं मिल रहा है THIRDPARTY के पास। अटक चुका है ये इंसान। ओके, और आपके पर्सन को कुछ नयापन चाहिए अब। देखो, अब आपके पर्सन अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। इस THIRDPARTY से बाहर निकलकर वो अपनी दुनिया में खुश रहना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा वो इंसान परेशान हो चुका है कि THIRDPARTY ने इस इंसान के साथ जो माइंड गेम खेले, जो इस इंसान को हमेशा परेशान किया, झूठ बोलना, बातें छुपाना, ये हमेशा THIRDPARTY का रहा है। और जैसे कि मैंने पहले भी आपको बोला कि ये पर्सन भी THIRDPARTY को कोई जोर का झटका दे सकता है। ये इंसान भी अब उसके साथ कोई माइंड गेम खेल सकता है, उसके साथ वही सब कुछ कर सकता है जो THIRDPARTY ने इसके साथ किया। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है कि जो THIRDPARTY ने दिया है इस इंसान को, वही आपके पर्सन को लौटाना चाहते हैं। ये इंसान THIRDPARTY के साथ सब कुछ छुपा रहा है, कोई भी उसको सच्चाई अब नहीं पता कर रहा है। आपका पर्सन THIRDPARTY से हर चीज़ अब छुपाने लगा है। वो THIRDPARTY को हमेशा एक मास्क लगाकर उसके सामने जाता है, उसको कुछ भी सच्चाई नहीं जाहिर करता है आपका पर्सन। ठीक है, और देखते हैं क्या है। देखो, आपके पर्सन का टूटा है दिल, ये अनफोल्ड हुआ है, इसको लेते हैं। नंबर 16 का कार्ड है, नंबर 16 कुछ खास हो सकता है। आपके पर्सन और THIRDPARTY के बीच में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है गाइस, कुछ खराब हो चुका है और ये इंसान अपने आप को हील करने की पूरी कोशिश कर रहा है, इस THIRDPARTY से निकलने की पूरी कोशिश कर रहा है और वो जो दर्द, वो जो उसको तकलीफ हो रही है, उसमें से अपने आप को हील करने की पूरी कोशिश वो इंसान कर रहा है। अपने आप को उस दर्द से निकाल कर एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने के लिए तैयार कर रहा है इंसान, क्योंकि वो अंदर से टूट चुका है, बिखर चुका है। ठीक है, और क्या है देखते हैं। आपके पर्सन चाहकर भी उस एनर्जी से बाहर ही नहीं निकल पा रहे। वो मेडिटेशन वगैरह करने की कोशिश भी कर रहे हैं ताकि उनको रिलीफ मिले, उस दर्द से छुटकारा मिले। उसके बावजूद भी जब भी इंसान मेडिटेशन में बैठता है तो भी उसके दिमाग में हज़ारों थॉट्स चलते रहते हैं। और वो THIRDPARTY की, जो भी THIRDPARTY ने गलत किया है इस इंसान के साथ, वो इंसान उन बातों को नहीं भूल पाता है। Number six third eye chakra. Number six है प्यार का शुक्र का। इस इंसान को ऐसा लगता है इस प्यार में वो इंसान बहुत गलत डिसीजन ऑलरेडी ले चुका है। जिस, जब उसको saccha pyaar मिला तो उसने छोड़ दिया, जब उसको गलत इंसान मिला तो उसको, उसने सब कुछ समझ लिया अपना, और उसी इंसान ने उसको फिर धोखा दे दिया। तो इसको लगता है कि प्यार में ना गड़बड़ ही हो जाती है उसके साथ, वो सही अपने इंट्यूशन पावर का इस्तेमाल करके कोई डिसीजन ही नहीं ले पाता है। थर्ड आई चक्रा ब्लॉक है इस इंसान का, कंफ्यूजन है इसलिए इस इंसान के दिमाग में। आपके पर्सन अब ऐसे हो गए हैं कि उस इंसान को प्यार चाहिए, सिर्फ प्यार चाहिए। इस इंसान ने इतना कुछ बर्दाश्त कर लिया है, इस इंसान ने इतना दर्द सह लिया है कि अब उसको लगता है कि बस मुझे प्यार की ज़रूरत है, और वो अगर कहीं मिलता है तो वो आपके पास है। उसको समझ में आ चुका है। अपने हार्ट चक्रा को हील करने की ये इंसान बहुत कोशिश कर रहा है और इसका दिल कहता है कि आप उसके लिए बने हो। Number one, number six. Okay guys, ये पर्सन बहुत जल्द आपकी तरफ आने वाले हैं। आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सीक द ट्रूथ, ये इंसान सच्चाई को देख पा रहा है। जो भी THIRDPARTY ने इस इंसान के साथ गलत किया है, ये इंसान हर सच्चाई को देख पा रहा है। अब तक ये इंसान नहीं देख पा रहा था, अब तक इस इंसान के दिमाग में बहुत कन्फ्यू-, आज भी कन्फ्यूजन है, पहले भी था, लेकिन कम से कम अब वो THIRDPARTY के सच्चाई को तो देख पा रहा है। सीक द ट्रूथ, ओके। और जब उसने सच्चाई को देखा तब उसको समझ में आया कि उसने क्या कुछ खोया है और कहाँ जाकर वो इंसान फंस गया है। ये बातें इसको रियलाइज होने लगी हैं। अब देखते हैं साईं बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं। जीवन की पुस्तक, साईं बाबा आपसे क्या कहना चाहते हैं। जिंदगी में कुछ बुरे अध्याय हो सकते हैं, मात्र अच्छे अध्याय आना निश्चित है। गाइस, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपको ऐसा लगता है कि ये जो इंसान आपको छोड़कर चला गया तो जैसे कि आपकी ज़िंदगी पूरी ख़राब हो गई। तो साईं बाबा आपको बताते हैं कि ज़िंदगी में कुछ बुरे अध्याय हो सकते हैं, मात्र अच्छे अध्याय आना निश्चित है। इसका मतलब है अभी आपके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है वो जाएँगे और अच्छे खूबसूरत पल आपकी ज़िंदगी में आने वाले हैं। कस्में और वचन, आपको बताया जा रहा है कि आपके या आपके परिवार ने दिए हुए वचन हर कीमत पर पूरा करें। अगर किसी को प्रॉमिस किया है आपने तो उस प्रॉमिस को निभाओ, ठीक है। आप अकेले नहीं हैं, साईं बाबा आपके साथ हैं। जिस भी शक्ति को आप मानते हो वो शक्ति आपके साथ है, आप अकेले नहीं हैं, ओके। हर स्थिति में भगवान आपके साथ है, तो डरने की क्या बात है, ठीक है। तो यही थे आपकी रीडिंग। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।